हेलो दोस्तों, trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Infibeam Avenues के बारे में। पिछले कुछ दिनों से इस स्टॉक में बड़ी तेज़ी देखने को मिली थी, लेकिन अब एक रेंज पे जाकर फंसा हुआ है, वहाँ से रुक गया है, ना वो ऊपर जा पा रहा है ना नीचे आ रहा है। तो चलिए इस वीडियो में डिस्कस करेंगे अब इसमें बड़ी तेज़ी अगर होती भी है तो किस लेवल के बाद इसमें तेज़ी बनेगी और अब आपको क्या करना है। अगर आप नया एंट्री लेना चाहते हैं तो लेना सही रहेगा कि नहीं, सारा चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के और भी वीडियोस के लिए अभी आप इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हमेशा प्रेस करके रखना और हाँ दोस्तों, वीडियो को सिर्फ एक लाइक भी कर दीजिए ना, इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है और ये बिल्कुल फ्री भी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं डिटेल्स में इस स्टॉक के बारे में। दोस्तों आज है 2 जून 2021 और आज Infibeam का शेयर प्राइस तिरपन रुपये नब्बे पैसे पे ओपन हुआ था। ओपनिंग बहुत अच्छा था, फिर यहाँ पे लो बनाया था इक्यावन रुपये पाँच पैसे का और हाई बनाया था चौवन रुपये पचास पैसे का। फिर फाइनली बावन रुपये बीस पैसे पे मार्केट बंद हुआ था और यहाँ पे आज रेड कलर के साथ मार्केट बंद हुआ है। जीरो दशमलव पाँच सात परसेंट का आज इंट्राडे में गिरावट देखने को मिला था। डिलीवरी परसेंटेज की बात करूँ तो आज 29.8% डिलीवरी उठाया गया है, उससे पहले 25। यहाँ पे डिलीवरी अब कम उठाया जा रहा है, लेकिन उससे पहले यहाँ पे 60%, 48% बहुत अच्छा डिलीवरी परसेंटेज हमें देखने को मिला था। रिटर्न की बात करूँ तो पिछले वन वीक में बहुत अच्छा रिटर्न दिया है, 29.48। वन मंथ में भी बहुत अच्छा रिटर्न है और एक साल और लॉन्ग टाइम पे भी बहुत अच्छा रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे इसकी सेल्स की बात करें तो हमें बहुत अच्छी चीज़ देखने को मिल रही है। इसके सेल्स में लगातार हमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है। भले ही हमें लास्ट क्वार्टर में यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर गिरावट देखने को मिल रहा है, लेकिन अगर मैं बात करता हूँ ईयर ऑन ईयर तो यहाँ पे अच्छा मतलब सेल्स में ग्रोथ देखने को मिला है और नेट प्रॉफिट में भी लगातार हमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है, ईयर ऑन ईयर भी और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी। अब कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है। जैसे कि आप जानते हैं ये कंपनी जो है पेमेंट गेटवे प्रोवाइड करती है। जैसे कि आपने सीसी एवेन्यू पेमेंट गेटवे सुना होगा, देखा होगा, जब ऑनलाइन पेमेंट करते हैं। बड़े-बड़े बैंक्स हैं, S B I, H D F C, बहुत सारे बैंक इसका जो पेमेंट गेटवे यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे बहुत अच्छी चीज़, जैसे कि लॉकडाउन का इम्पैक्ट हुआ तो सब ऑनलाइन की तरफ बढ़े, तो इस वजह से इनके बिजनेस में ग्रो हुआ और अच्छा रिजल्ट हमें देखने को मिल रहा है। छः हज़ार नौ सौ इक्कीस दशमलव चार आठ करोड़ की एक स्मॉल कैप कंपनी है। ईपीएस अभी कम है, जीरो दशमलव पाँच चार, पी रेशियो नाइन्टी फाइव है और इंडस्ट्री का पी thirty one point one seven है। तो यहाँ पे ये अपने इंडस्ट्री से भी आगे निकल गया है, थोड़ा महंगा है।
बुक वैल्यू की बात करूँ तो यहाँ पे 21.70 है और फेस वैल्यू एक रुपये है। अब डेट की बात करें तो बहुत अच्छा चीज़ें मुझे देखने को मिली इस स्टॉक में। अब पहले इसकी बावन वीक का हाई देख लेते हैं, छप्पन रुपये अस्सी पैसे इसके बावन वीक का हाई है और लो है चौबीस रुपये दस पैसे। डेट की बात करूँ तो सिर्फ उन्नीस दशमलव आठ करोड़ का डेट है कंपनी के पास और उससे कहीं ज़्यादा कंपनी के पास कैश है एक सौ ग्यारह करोड़। तो कंपनी पूरी तरह से डेट फ्री है और प्रमोटर्स का होल्डिंग 31.9 परसेंट है। ये चीज़ें बस निगेटिव मुझे देखने को मिल रहा है और इनका जो होल्डिंग्स है वो 1.77 परसेंट अभी भी गिरवी रखा हुआ है। इसके रिकॉर्ड में मुझे बहुत अच्छा चीज़ देखने को मिला, कंपनी अपने डेट को लगातार कम करते हुए जा रही है। अब लास्ट क्वार्टर में देखिए सिर्फ 20 करोड़ इनका डेट बचा हुआ है, तो ये मुझे एक अच्छी चीज़ देखने को मिली है, पॉजिटिव चीज़ ये एक हो गई। और एक दूसरी चीज़, इन्होंने अपने जो होल्डिंग्स थे, प्रमोटर्स का होल्डिंग, उसका जो गिरवी रखा हुआ था, प्लेस्ड था, उसको लगातार कम करते हुए नज़र आया है। ये तो ये दो बड़ी चीज़ें अच्छी देखने को मिली है। सबसे पहले जो मैंने बताया था, इनके सेल्स में ग्रो देखने को मिल रहा है, नेट प्रॉफिट में ग्रो देखने को मिल रहा है, और आ, उसके बाद हो गया इनका जो डेट है उसको कम कर रही है और प्लेस्ड जो रखा हुआ है गिरवी, इनका जो होल्डिंग्स उसको भी लगातार कम करते हुए नज़र आ रही है। बस एक चीज़ें मुझे यहाँ पे निगेटिव देखने को मिल रही है, प्रमोटर्स अपना होल्डिंग्स को कम कर रही है, पता नहीं क्यों कर रहे हैं। बाकी सभी चीज़ें अच्छी चीज़ें हैं। और एक चीज़ और बताऊंगा, फॉरेन इन्वेस्टर ने इसमें अपने होल्डिंग्स को कम किया है। अब देखिए दोस्तों, ये अपने बावन वीक का जो हाई है छप्पन रुपये पचासी पैसे, इसके बहुत करीब है, आठ परसेंट करीब है। और जब ये इसके क्रॉस करेगा तभी इसमें बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी। ये जो पचासी रुपये पचासी पैसे का जो रेंज है ये दो साल का भी हाई है। तो अब ये देखिए, मैंने जो फॉरेन इन्वेस्टर ने होल्डिंग्स कम किया है वो बताया था 2.4 परसेंट का अपने लास्ट क्वार्टर में होल्डिंग्स को कम किया। तो ये एक ही चीज़ें मुझे निगेटिव देखने को मिल रही है। अब अगर मैं इसकी एंट्री लेवल की बात करूं तो पहले इसका चेक लिस्ट है उसको देख लेते हैं। इंट्रिंसिक वैल्यू इसका डेटा अवेलेबल नहीं है। रिटर्न की बात करूं तो एफडी से अच्छा रिटर्न नहीं है अभी, लेकिन अब अच्छा देखने को मिलेगा। डिविडेंड की बात करूं तो कंपनी अट्रैक्टिव डिविडेंड नहीं देती है। एंट्री लेवल अभी करना सही नहीं है, ओवरबॉट जोन पे है, लेकिन ये स्टॉक कुछ दिनों से बावन के प्राइस पे सस्टेन कर चुका है, तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ से अब ये नीचे जाएगा। अब इसमें ऊपर के ही लेवल देखने को मिल सकते हैं, हो सकता है थोड़ा बहुत करेक्शन हो, बट ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। कोई रेड फ्लैग नहीं है, सबसे अच्छी बात है। और यहाँ पे कंपनी का डिफ़ॉल्ट होने का जो प्रोबेबिलिटी है नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ में वो नहीं है। क्वालिटी चेक में भी अच्छा है, ग्रोथ स्कोर भी अच्छा है और इस स्टॉक को एक एनालिस्ट ने कवर किया है और 100 परसेंट इसे बाय के लिए कहा है। अब एनालिस्ट ने जो अनुमान लगाया है जनवरी 2022 तक, वो प्राइस अनुमान लगाया है 91 का, और मुझे भी लगता है ये बहुत जल्दी ये जो लेवल है इसको टच कर लेगा। अभी शॉर्ट टाइम में इसमें 70 तक का लेवल आपको जल्दी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों इसका जो मेजर रेजिस्टेंस है 55 56 का है। तो जैसे ही इस स्टॉक में ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, जब ये क्लोजिंग देगा 55 56, तब इसमें बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी। अब ये तेज़ी एक दिन, दो दिन, चार दिन, दस दिन, एक महीने में भी हो, जब भी हो, जब भी ये जब ये क्रॉस करेगा, क्लोजिंग देगा, उसके ऊपर जाकर क्लोजिंग देगा, क्योंकि आज भी स्टॉक 55 के लेवल तक बनाया था हाई और वहाँ से फिर से नीचे गिर गया है। तो जब ये वहाँ पे क्लोजिंग देगा 55 56 के ऊपर, तब इसमें बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों, इस video में इतना ही, मिलता हूँ फिर एक नए video के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.